हेलो फ्रेंड्स, मैं Devendra Arya और आज हम करेंगे प्रश्न बैंक 2021-22 विषय अंग्रेजी कक्षा दसवीं। तो कक्षा दसवीं की अंग्रेजी विषय की प्रश्न बैंक का सेकंड वीडियो है ये। पिछला वीडियो हमने अनसीन पैसेज फर्स्ट के ऊपर बनाया था, ठीक है। यदि आपको उसको अच्छे समझना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, प्ले लिस्ट में जाकर आपको अनसीन पैसेज फर्स्ट मिल जाएगा। और आज के वीडियो में हम करने वाले हैं अनसीन पैसेज सेकेंड, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। यहाँ पर जो है पिरामिड के बारे में ये पैसेज है। The Great Pyramid at Giza is one of the world's most amazing landmark. जो गीजा का है ना, गीजा एक जगह का नाम है मिस्र में, उसमें जो है पिरामिड है, है ना, गीजा का पिरामिड जिसके बारे में आपने सुना होगा, तो वो दुनिया का सबसे अमेजिंग लैंडमार्क है, यानी सबसे अद्भुत आश्चर्यजनक स्थान है। Rising high above the Sahara desert in the Giza region of northern Egypt. और वो कहाँ पर है? नॉर्थन इजिप्ट, यानी कि उत्तरी मिस्र में गीजा क्षेत्र में सहारा डेजर्ट, सहारा डेजर्ट यानी कि सहारा रेगिस्तान पर राइजिंग हाई एबव यानी कि ऊपर है। तो कहाँ पर है गीजा का पिरामिड? उत्तरी मिस्र में गीजा वाले रीजन में सहारा रेगिस्तान के ऊपर है। The Great Pyramid stand some 450 feet into the burning desert sky. ये जो महान पिरामिड है यह 450 फीट की ऊंचाई लिए हुए है और बर्निंग डेजर्ट स्काई, जलते हुए है ना आकाशीय रेगिस्तान में खड़ा है। And occupies an area of 13 acres, और लगभग 13 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। The rough climate of the Sahara has actually caused the pyramid to sink 30 feet from its original height. और जो क्लाइमेट है कहाँ का, सहारा का, सहारा जो रेगिस्तान है उसका रफ जो क्लाइमेट है यानी कि जो रूखा सूखा जो क्लाइमेट है, जलवायु है वहाँ की, वही खास एक्चुअल काज्ड है। एक्चुअल काज्ड यानी वास्तविक कारण है कि उसके कारण पिरामिड जो है 30 फीट है ना, इसकी जो ओरिजिनल हाइट है उससे 30 फीट सिकुड़ चुका है। यानी ये जो पिरामिड है इसकी जो साइज है, इसकी जो ऊंचाई है वो लगभग 30 फीट कम हो गई है, क्योंकि वहां का जो क्लाइमेट है वो बहुत ही रूखा है। द पिरामिड वाज सच, और ये जो पिरामिड था an amazing feat of engineering, यह इंजीनियरिंग का एक अमेजिंग फीट था। अमेजिंग फीट यानी कि अद्भुत कारनामा था। That it remained the tallest structure in the world for over 3800 years, और इसी कारण यहाँ 3800 साल से है ना दुनिया की सबसे ऊंची स्ट्रक्चर बना हुआ है। The entire pyramid was originally faced with polished limestone to make it shine brilliantly in the sun. और ये जो पूरा पिरामिड है ये originally faced with polished limestone, यानी कि इसको चूने पत्थर से पॉलिश किया गया है ओरिजिनल रूप से, ठीक है, to make it shine brilliantly in the sun, ताकि यहाँ सूर्य के धूप में भी है ना चमक सके, यानी कि धूप का भी इसके ऊपर असर ना हो, इसलिए इसको जो है बहुत ही ये नायाब तरीके से इसको लाइम स्टोन से चूना पत्थर से, है ना, पॉलिश किया गया है। मोस्ट इजिप्टोलॉजिस्ट, अधिकांश मिस्रियन, यानी जो इजिप्टोलॉजिस्ट है, जो इजिप्ट में, इजिप्ट यानी है मिस्र, जैसे अपने भारत को इंग्लिश में इंडिया बोलते हैं, वैसे मिस्र को इंग्लिश में इजिप्ट कहते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे इजिप्टोलॉजिस्ट साइंटिस्ट who study ancient Egypt, वैज्ञानिक जो एंशियंट इजिप्ट का अध्ययन कर रहे हैं, यानी बहुत सालों से जो इजिप्टियन मिस्र के ऊपर अध्ययन कर रहे हैं, agree that the great pyramid was built around 2560 BC। वो मानते हैं, वो इस बात से एग्री है कि इस पिरामिड का जो निर्माण हुआ है वो 2560 बीसी हुआ। बीसी यानी बिफोर क्रिश्चियन, यानी ईसा पूर्व, 2560 ईसा पूर्व में हुआ था। A little more than five thousand, sorry, four thousand five hundred years है वो, यानी कि लगभग 4500 साल पहले इसका निर्माण हुआ था। It took tens of thousand of workers 20 years to build. इसको बनाने में टेंस ऑफ थाउजेंड यानी 10,000 मजदूरों को लगभग 20 वर्ष लगे थे। The pyramid contains over 2 million stone block, और इस पिरामिड में 2 मिलियन पत्थरों के ब्लॉक लगे हुए हैं, यानी कि 2 मिलियंस 20 lakh. Although most of the blocks weigh 2 और 3 टन्स, अधिकांश पत्थरों का वजन 2 से 3 टन, ठीक है, यानी कि 2 से 3 टन यानी 20 से 30 क्विंटल के वजन के बराबर है। Some weigh up to 80 tons, जबकि कुछ पत्थरों का वजन तो लगभग 80 टन है। The Great Pyramid of Giza was ordered built by the Pharaoh Khufu as a magnificent tomb. और ये जो पिरामिड बनाया गया था इसको बनाने का आदेश दिया था फेरो। फेरो यानी कि जो मिस्र है वहां पर राजाओं को फेरो कहा जाता था। तो किस राजा ने? कुफू राजा ने, कुफू फेरो ने एक मैग्निफिशिएंट टॉम्ब, उनकी जो है मैग्निफिशिएंट एक शानदार है ना टॉम, यानी कि जिसको हम कह सकते हैं मकबरा बनाने का आदेश दिया था, जिसको हम पिरामिड बोलते हैं। किसने दिया था? फेरो कुफू ने। His विजीर, विजीर यानी कि जिसको वजीर, एडवाइजर, सलाहकार है ना, हैमन, उसका नाम क्या था? हैमन, यानी उन, उस राजा का एक वजीर था जिसका नाम था Haman, is credited with being the pyramids architect. उसको श्रेय जाता है इस पिरामिड की वास्तुकला का, यानी कि इसके, इसके निर्माण का। Khufu's pyramid is actually part of a complex of pyramids that include the pyramid of Khafre, the smaller pyramid of Menkaure. और ये जो कुफू का पिरामिड है ये वास्तव में एक हिस्सा है, बहुत सारे पिरामिड हैं, पिरामिडों का एक जो है कॉम्प्लेक्स पिरामिडों का एक समूह है, उन समूह का एक हिस्सा है that include the pyramid of Khafre, जिसमें खाफरे नाम के राजा का भी पिरामिड इंक्लूड है। The smaller pyramid of Menkaure, और सबसे छोटा पिरामिड है मेनकोर, है ना, जो मेनकोर एक राजा थे उनका। A variety of smaller pyramid and structure, और बहुत सारे, है ना, छोटे छोटे पिरामिड वहां पर बने हुए, संरचना बनी हुई है। And the great sphinx, sphinx यानी कि अजीब, जो अजीबो गरीब जो राजा थे उन राजाओं के अजीबो गरीब इंसानों के जो है मकबरे, टोम बने हुए हैं, पिरामिड बने हैं। उन पिरामिडों में से में एक ये पिरामिड है जिसको हम क्या बोलते हैं, गीजा का पिरामिड, ठीक है, जो राजा है ना कुफू फेरो जो थे उनके मकबरे के रूप में उन्होंने बनवाया था। The great pyramid of Giza is the last remaining of the seven wonders of the world. और ये जो महान पिरामिड है गीजा का, ये लास्ट रिमेनिंग यानी अभी भी दुनिया के सात आश्चर्य में से एक आश्चर्य अभी भी बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमने इस पैसेज में गीजा जो पिरामिड है गीजा के, उनके बारे में पढ़ा। अब कुछ क्वेश्चन है हमारे सामने, उन क्वेश्चन के आंसर आपको करने हैं। पहला क्वेश्चन है, which of this does not house the great pyramid. यहां पर आपके सामने ऑप्शन लिखे हैं, इनमें से कौन सा ग्रेट पिरामिड का हाउस नहीं है, यानी ग्रेट पिरामिड से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर आएगा साउथर्न इजिप्ट, क्योंकि सहारा डेजर्ट भी हमने पढ़ा था, गीजा भी हमने पढ़ा था, नॉर्थर्न इजिप्ट पढ़ा था, तो ए वाला इसका सही ऑप्शन रहेगा। How many stone blocks constitute the pyramid, यानी कितने स्टोन ब्लॉक्स मिलकर पिरामिड को बनाया था, तो क्या आंसर आएगा इसका, जो है मोर देन टू मिलियन, यानी दो मिलियन से भी ज्यादा जो है स्टोन ब्लॉक्स लगे थे। थर्ड है most of the blocks in the pyramid weigh about, अधिकांश जो पत्थर थे उनका वजन पिरामिड को बनाने के लिए था, उनका वजन कितना था, तो अधिकांश का वजन था टू और थ्री टन, दो से तीन टन, है ना, यहाँ पर लिखा है टू और थ्री टन, अधिकांश पत्थर दो से तीन टन के थे और कुछ पत्थर तो अस्सी टन के भी थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फोर है, which of the following definition best describe the meaning of complex in the passage. इस पैसेज के अनुसार कॉम्प्लेक्स शब्द को सबसे ज्यादा कौन सी डेफिनेशन डिस्क्राइब करती है? कॉम्प्लेक्स यानी कि ग्रुप के लिए आया था ना, कहा था ना हमने कि बहुत सारे पिरामिडों कॉम्प्लेक्स यानी कि समूह को, है ना, एक समूह था पिरामिडों का, इसलिए कॉम्प्लेक्स शब्द आया था। पांचवा लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is false, इनमें से कौन सा सेंटेंस फॉल्स है यानी गलत है, तो इसका सही आंसर ए वाला ही आएगा, क्योंकि ए वाला ही गलत है। कैसे गलत है कि Khufu was Hamon's vizier and architect, जो कुफू था वो हैमन का वजीर और आर्किटेक्ट नहीं था, जो हैमन था वो कुफू का वजीर था, ठीक है, ये तो पहला वाला ही इसका सही उत्तर आ गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने अनसीन पैसेज सेकंड भी कर लिया है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस प्रकार के और वीडियो वहां पर मिल सके। हमारे चैनल के माध्यम से आपको पूरी क्वेश्चन बैंक एक एक चीज सॉल्व कराई जाएगी। Thank you very much for watching.